दोस्तों, मधुबनी ज़िले के राजनगर थाने के रघुवीर चक उत्तरी गाँव में शत्रुघ्न राम के घर में गाजे बाजे के साथ में बारात आई। वधु पक्ष ने बारातियों का दिल खोलकर स्वागत किया। अपने होने वाले राजकुमार की एक झलक पाने के लिए दुल्हन काफ़ी बेताब थी, लेकिन जैसे ही दुल्हन की नज़र दूल्हे पर गई तो उसे अजीब तरह की हरकत करता देखकर दुल्हन को थोड़ा शक हुआ। फिर जब जयमाला के लिए दूल्हे को किसी तरह से कार से निकालकर स्टेज तक पहुंचाया गया। स्टेज पर चढ़ा दूल्हा शराब के नशे में झूम रहा था और वो होश में नहीं था। इसके साथ ही वो अजीब अजीब सी हरकतें करने लगा। दुल्हन की दोस्तों से भी गाली गलौज करने लगा। दुल्हन कुछ देर तो जयमाला लेकर खड़ी रही, लेकिन थोड़ी देर के बाद में उसने ज़ोर से ये कह दिया कि इस दूल्हे से तो मैं शादी नहीं कर सकती, और फिर स्टेज से उतर गई और अपने कमरे में चली गई। घर वालों ने उसे काफ़ी समझाया, लेकिन उसने किसी की भी एक नहीं सुनी और शादी करने से इनकार कर दिया। बेटी की जिद देखकर पिता शत्रुघ्न राम ने बेटी राधा कुमारी के फैसले पर सहमति जताई और दूल्हे के पिता चंद्र राम और बेटे सुमन कुमार के पास में गए। सुमन तब भी नशे में धुत था और कुछ लोगों से गाली गलौज कर रहा था। यह देखकर दुल्हन राधा के परिजनों ने शादी में आए करीब 125 बारातियों का भरपूर स्वागत किया, उन्हें खाना खिलाया और आदर सत्कार के साथ में दरवाजे से विदा कर दिया। उसके बाद में दूल्हा बने सुमन और उसके पिता और भाई को रोक लिया। राधा के घर वालों ने शादी में हुए खर्च की भरपाई दूल्हे के परिवार से करने को कहा। इस बात को लेकर सोमवार की देर शाम तक पंचायत होती रही। पंचायत में दोनों पक्षों के लोग मौजूद थे। इस संबंध में महिनाथपुर पंचायत के मुखिया अशोक कुमार यादव ने बताया कि किसी भी रूप में शराब पीना सही नहीं है और गांव की बेटी राधा पर पंचायत को गर्व है।